Hello everyone, so today मैं बना रही हूँ लहंगे की कलियों की कटिंग किस साइज़ पे करें, क्या मेजरमेंट होना चाहिए हमारा, तो हमारे क्या नंबर्स आएंगे, हम ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट कितना नंबर्स पे कट करेंगे, क्या क्या मेजरमेंट होंगे हमारे ये वाले पार्ट के लिए और ये वाले पार्ट के लिए। बहुत कंफ्यूजिंग है बट बहुत इजी फार्मूला है। आप सभी पे, सभी लहंगों की कलियों पे ये फार्मूला हमेशा काम करता है। I think this is the only formula जो हमें बहुत इजी है और मैं हमेशा मतलब काफ़ी साल से यही यूज़ करते हुए आ रही हूँ और मेजरमेंट में कोई गलती नहीं होती है। तो सपोज़ कीजिए मेरा वेस्ट लेंथ है थर्टी, जो मैं लहंगे की कमर की बात कर रही हूँ, जो लहंगे की कमर होने वाली है वो है थर्टी। आपका साइज़ का थर्टी है, थर्टी सिक्स है, फोर्टी है, जो भी है, जैसे जैसे बढ़ रहा है वैसे वैसे ये नंबर्स बढ़ते जाएंगे फॉर्मूले के साथ में। ऐसा नहीं कि सपोज करके कुछ बढ़ाना है आपको, फॉर्मूले के साथ में बढ़ते जाना है। एंड वन मोर थिंग, अगर क्योंकि वीडियो वन मिनट की ही होने वाली है तो वन मिनट में नहीं समझ में आएगा, पूरी वीडियो यूट्यूब पे आएगी, आप यूट्यूब पे पूरी तरह समझ लीजिए अगर आपको सीखना है लहंगे की किस मेजरमेंट पे हमें कटिंग करनी चाहिए। तो लेंथ है मेरी फोर्टी, तो मैंने जो फैब्रिक कट कर रही हूँ, सपोज़ कीजिए मैंने फैब्रिक लिया है पाँच मीटर, पाँच मीटर में अच्छा लहंगा बन जाता है, साढ़े तीन में, चार में, पाँच में अच्छा खासा लहंगा आ जाता है। तो मैं पाँच मीटर फैब्रिक के लिए आपको मोटा मोटा मेजरमेंट बता देती हूँ। तो मैं बना रही हूँ, पहले आप डिसाइड कर लीजिए आपको कितनी कली वाला चाहिए, बारह का चाहिए, अठारह का चाहिए, बत्तीस का चाहिए, चौबीस कली का चाहिए, जितनी भी कली का लहंगा चाहिए उतनी ही कली का आप नंबर लिख लीजिए। तो मैं बना रही हूँ बारह कली का, कितने का मैं बना रही हूँ बारह कली का लहंगा। तो आप, और हमारी वेस्ट है थर्टी, तो मैं थर्टी को डिवाइडेड बाय बारह कर दूँगी, डिवाइडेड बाय बारह करूँगी तो टू पॉइंट सिक्स आएगा, टू पॉइंट सिक्स आएगा तो टू पॉइंट सिक्स के साथ थोड़ा नंबरिंग में प्रॉब्लम होगा, बहुत इजी है, आप कर सकते हैं। तो मैं इसको टू पॉइंट फाइव ले रही हूँ कि जिससे कि नंबर्स थोड़ा मैं आपको इजी तरीके से समझा पाऊँ, तो मैं इसको टू पॉइंट फाइव ले रही हूँ। It's a bit बहुत ये वाला जो सेंटीमीटर वाला एक ये होता है ना, अब जैसे टू पॉइंट फाइव यहाँ पर है तो टू पॉइंट सिक्स ये वाला होगा, तो सिर्फ it's a very bit margin two point five पे हम कट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो हम इसको टू पॉइंट फाइव मेजरमेंट अभी काउंट कर रहे हैं। जो हमारा ये ऊपर वेस्ट वाली कली रहेगी उसका जो मेजरमेंट निकल के आया है वो आया है टू पॉइंट फाइव। तो ज़ीरो पॉइंट फाइव हमारा स्विंग अलाउंस इधर होगा, ज़ीरो पॉइंट फाइव स्विंग अलाउंस हमारा इधर होगा।
तो both side zero point zero five, zero point five, zero point five होगा तो ये हो जाएगा कम्प्लीटली वन। तो टोटल जो हमारा हम जो मार्किंग करेंगे वो करेंगे थ्री पॉइंट फाइव पे। थ्री पॉइंट फाइव पे टोटल मार्किंग जो हम कटिंग करने के टाइम पे जो निशान डालेंगे वो हम करेंगे, और जहाँ पे कटिंग करेंगे वो होगा टू पॉइंट फाइव, और जहाँ पे हम सिलाई करेंगे वो वाला सा मार्किंग होगा हमारा टू पॉइंट फाइव। तो थ्री पॉइंट फाइव हमारा एक नंबर निकल के आ गया। तो फाइव मीटर फैब्रिक में कितना इंचेस होता है? एक मीटर फैब्रिक में ये मैं एक ब्लॉक बना देती हूँ रफ वर्क के लिए। तो एक मीटर में होता है हमारा चालीस इंच, चालीस इंच। तो पाँच मीटर में हमारा हो गया दो सौ इंच, दो सौ इंच। अब दो सौ इंच को हम कैसे बैलेंस करना है, मेन ये तो हमारा इजीली बहुत इजी से आ जाता है, इसके साथ हमारा कोई इश्यू नहीं होता है, बहुत आसानी से ये नंबर हमारा निकल के आ जाता है। जो प्रॉब्लम होती है हमको वो ये वाला नंबर निकालने में होती है, ये वाला नंबर, क्योंकि ये बोथ साइड है, ऊपर से भी कटेगा नीचे से भी कटेगा। पाँच मीटर ऊपर से चाहिए, पाँच मीटर नीचे से। पाँच मीटर में हमें two point five, two point five, three point five, three point five metre कपड़ा इधर से निकल जाता है। तो नंबरिंग में बहुत प्रॉब्लम होती है कि हम, हम क्या नंबर पे इसको कट करें। तो उसके लिए दो सौ इंच हमारा फैब्रिक है। अब दो सौ इंच फैब्रिक है हमारा, तो अब छः कली हमारी होंगी फ्रंट की, छः कली होंगी हमारी बैक की, छः कली फ्रंट की, छः कली बैक की। तो अब हम छः से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री पॉइंट फाइव को, थ्री पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करके आ जाएगा ट्वेंटी वन, सिक्सटी वन आ गया। ट्वेंटी वन आने के बाद में हमारा जो नीचे का फैब्रिक है वो दो सौ है। दो सौ में से ट्वेंटी वन को हम माइनस कर देंगे तो हमारा आ जाएगा नंबर one seventy nine. One seventy nine हमारा नंबर आ रहा है। इसके लिए हम बना रहे हैं वन सेवेंटी नाइन हमारा नंबर आ गया। वन सेवेंटी नाइन को अभी हम सिक्स से डिवाइड कर देंगे, कितना? फाइव। तो जो हमारा ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव आ रहा है इधर, तो हमारा डायरेक्ट आप ट्वेंटी नाइन ले लीजिए, ठीक है। ये पॉइंट फाइव आप हटा दीजिए, ठीक है, ट्वेंटी नाइन आपका नंबर आ रहा है। आपका कितना नंबर आ रहा है? ट्वेंटी नाइन। तो आप ट्वेंटी नाइन को इधर लिख दीजिए। अब ट्वेंटी नाइन हमारा ये वाला नंबर निकल के आ गया। तो ऊपर की जो हम लेंथ लेंगे वो थ्री पॉइंट फाइव लेंगे, जो ये वाला जो पार्ट होगा जो हमारा कमर पे सिला जाएगा, और ये नीचे वाला जो पार्ट होगा इसको हम लेंगे ट्वेंटी नाइन इंचेस पे। ट्वेंटी नाइन इंचेस पे हम इसको कट करेंगे। तो मैं अभी आपको एक बार फैब्रिक पे भी समझा देती हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में मैंने कलियाँ कट की हैं, पर साइजेस जो नंबर्स हैं वो थोड़े डिफरेंट हैं, क्योंकि वो वेस्ट साइज़ उनका आई थिंक फोर्टी फोर है, तो मैं उस पर समझाऊंगी। बस मैंने यहाँ पे आपको समझाने के लिए वेस्ट साइज़ थर्टी सपोज इसमें से हम वन माइनस कर देंगे, क्योंकि ज़ीरो पॉइंट फाइव फैब्रिक हमें इधर चाहिए होगा, ज़ीरो पॉइंट फाइव फैब्रिक हमें इधर हो चाहिए होगा। तो वन को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी एट। तो अब जो हमें कलियां कट करनी है वो साइज़ हमारा ट्वेंटी एट रहेगा, पर टोटल लेंथ चाहिए होगी हमें twenty nine. So if you like the video please do subscribe and support, and so I can be being so motivated and अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आऊँगी। अगर आपको मेजरमेंट समझ में आए तो प्लीज़ do comment और मुझे बताइए कि कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है आपको कटिंग करने में। वैसे कुछ प्रॉब्लम होगी नहीं, ये मेथड से ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड है, मैं इसी से अभी तक करते हुए आ रही हूँ। Okay, thank you so much.